Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. आज 19 जनवरी 2024 है और आज की जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगी वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, जिसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, global fire power military index 2024 में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो global fire power military index 2024 में अमेरिका प्रथम स्थान पर है, रूस द्वितीय स्थान पर है, चीन तृतीय स्थान पर है और भारत चतुर्थ स्थान पर है। साथियों, भारत कौन से स्थान पे है global fire power military index में? तो चौथे स्थान पर है। कौन सा देश दूसरे स्थान पर है? रूस। तीसरे स्थान पर कौन है? चीन। साथियों, अब देखो अमेरिका, तो अमेरिका और भारत के बीच होता है टाइगर ट्रंप अभियान प्रत्येक वर्ष। उनचासवीं समांतर रेखा जो है ये अमेरिका और कनाडा के बीच बॉर्डर लाइन है। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति था रॉबर्ट पियरी, जो अमेरिका का था। और चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो नील एंगस्ट्रम था, जो अमेरिका का था। साथियों, चंद्रमा पर नील एंगस्ट्रॉम को कब भेजा गया था और किस यान से भेजा गया था, ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। अब देखो, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स के बारे में जानते हैं। तो देखो, इस इंडेक्स में 145 देशों को शामिल किया गया है और 145वें स्थान पर जो है वो भारत का पड़ोसी देश भूटान है। कौन सा देश है? भूटान साथियों है 145वें अर्थात अंतिम में स्थान पर। अब देखो साथियों, भारत का स्थान क्या है इसमें? तो भारत का स्थान इसमें चौथा है। अब जानते हैं दुनिया के 10 सबसे शक्तिशाली सेनाएं जो हैं वो कौन-कौन से देश के पास है। तो पहले स्थान पर है यूनाइटेड स्टेट्स मतलब अमेरिका, दूसरे स्थान पर रसिया है, तृतीय स्थान पर चाइना है, चौथे पे इंडिया है, पांचवें पे साउथ कोरिया है, छठे पे है यूनाइटेड किंगडम, सातवें पे जापान है, आठवें पे तुर्की है, नौवें नौवें पे पाकिस्तान है और दसवें पे इटली है साथियों। तो साथियों, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में मैंने आपको 10 देशों के बारे में बताया कि 10 देशों के साथियों कौन-कौन से देश टॉप 10 देश हैं। देखो, दुनिया के 5 सबसे ज़्यादा शक्तिशाली देश कौन-कौन से, मैंने तुरंत बताया अभी कौन-कौन से देश हैं। अमेरिका है, रूस है, चीन है, भारत है और दक्षिण कोरिया है साथियों। अब देखो, मैंने कुछ दिन पहले ही बताया था कि एक हेनल पासपोर्ट इंडेक्स भी आया था। तो हेनल पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में 6 देश प्रथम स्थान पर है, जिसमें फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, स्पेन है, जापान है और सिंगापुर है। और भारत का स्थान इसमें क्या है? तो 80वें स्थान पर है हेनल पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत साथियों। अब कुछ 23 के महत्वपूर्ण इंडेक्स हैं, जैसे कि वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में डेनमार्क प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान 40 है। साथियों, डेनमार्क की राजधानी है Copenhagen. FIFA world cup ranking में अर्जेंटीना प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान 99 है।
विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में नॉर्वे प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान 161 है। साथियों, नॉर्वे की राजधानी क्या है? ओस्लो, और ओस्लो ही देता है शांति का नोबेल, याद रखना। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में फिनलैंड प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान क्या है? 126 साथियों। साथियों, फिनलैंड की राजधानी क्या है ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में बेलारूस प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान है 111 साथियों। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण इंडेक्स जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण थे। अगला प्रश्न हमारा है, भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव किस नदी पर चलाई जाएगी? तो अयोध्या में सरयू रिवर है, उसी रिवर पर चलाई जाएगी भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव साथियों। अब उत्तर प्रदेश जो है वो सर, उत्तर प्रदेश का अयोध्या जो है वो सरयू नदी के किनारे है, लखनऊ गोमती नदी के किनारे साथियों है, वाराणसी है गंगा रिवर के किनारे। देखो साथियों, अब उत्तर प्रदेश का आगरा जो है और मथुरा जो है वो यमुना रिवर के किनारे है। दिल्ली यूनियन टेरिटरी है जो यमुना रिवर के किनारे है। कानपुर वाराणसी गंगा नदी के किनारे है, लखनऊ है गोमती नदी के किनारे और गोरखपुर है राप्ती नदी के किनारे और अयोध्या है सरयू नदी के किनारे। आगरा को बोला गया है पेठा नगरी। पेठा नगरी के उपनाम से किस शहर को जानते हैं? तो आगरा को जानते हैं। राष्ट्रीय राज्य मार्गों का चौराहा कानपुर को कहा गया है। नवाबों का शहर लखनऊ को कहा गया है। उत्तर भारत का मानचेस्टर कानपुर को कहा गया है। ध्यानचंद स्टेडियम लखनऊ में है। ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ है? तो कानपुर में है green park stadium. Chaudhary Charan Singh अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? वाराणसी में है। उत्तर प्रदेश साथियों शिवालिक पर्वत श्रृंखला से घिरा हुआ है और रासलीला जो है वो उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य है। आपको बताना है उत्तर प्रदेश में राज्यसभा और लोकसभा सीट कितना है, ये बताना है कमेंट बॉक्स में। साथियों ये आपको इमेज में दिख रहा होगा, यही है तिब्बती भूरा भालू साथियों। और ये जो तिब्बती भूरा भालू है ये भारत के किस राज्य में पहली बार देखा गया है? तो भारत के सिक्किम राज्य में साथियों पहली बार देखा गया है तिब्बती भूरा भालू साथियों। अब सिक्किम में देखा गया है तो सिक्किम से महत्वपूर्ण प्रश्न क्या बनते हैं? देखो, सिक्किम की राजधानी है गैंगटॉक। सिक्किम के गवर्नर कौन है? लक्ष्मण आचार्य। सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग। सिक्किम की स्थापना हुई थी 16 मई 1975 को और यह भारत का 22वां राज्य है साथियों। साथियों देखो, सिक्किम पहले यह एक देश था और यहाँ पर चोंग्याल वंश का शासन था।
इसे पैंतीसवां संविधान संशोधन 1974 के द्वारा भारत का सहराज्य के रूप में दर्जा दिया गया, लेकिन छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975 के द्वारा इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। तो यहाँ से आपने दो प्रश्न सीखा। सिक्किम भारत का सहराज्य किस संविधान संशोधन द्वारा बना? तो पैंतीसवां संविधान संशोधन 1974 के द्वारा। और इसे पूर्ण राज्य का दर्जा किस संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया? तो छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975 के द्वारा। और इस राज्य की स्थापना हुई 16 मई 1975 को। देखो, सिक्किम जो है वो पूर्वोत्तर भारत का सबसे छोटा राज्य है। साथियों, पूर्वोत्तर भारत को सेवन सिस्टर का दर्जा दिया गया है, इसमें सिक्किम भी पूर्वोत्तर भारत का राज्य है, लेकिन सिक्किम जो है वो सेवन सिस्टर्स में नहीं आता है। पूर्वोत्तर भारत में नंबर ऑफ स्टेट जो है कितने हैं? आठ है। देखो, मेमन वन्यजीव अभ्यारण्य, पंगलाखा वन्यजीव अभ्यारण्य, कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान सिक्किम में है। रंजित जल विद्युत परियोजना तीस्ता की सहायक रंगित नदी पर साथियों बनी हुई है, रंगित जल विद्युत परियोजना। जैविक खेती करने वाला भारत का पहला राज्य जो आपका है वो सिक्किम है। जैविक खेती करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? सिक्किम है। सिक्किम के मूल निवासी जो है वो लेप्चा और भूटिया है। पूछा गया एग्जाम में कई बार है कि सिक्किम की मूल जनजाति जो है वो कौन सी है, तो लेप्चा और भूटिया। सिक्किम देश में इलायची का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है और पर्यटकों का स्वर्ग के नाम से जानते हैं सिक्किम को। नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा किस राज्य में है? सिक्किम में है साथियों। साथियों, मैंने भी तुरंत बताया सिक्किम के राज्यपाल कौन है, तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में सिक्किम के राज्यपाल कौन है। महतारी वंदना योजना किस राज्य में शुरू हुआ है? तो छत्तीसगढ़ में शुरू हुआ है महतारी वंदना योजना साथियों। अब यहां से एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि यह महतारी वंदना योजना का उद्देश्य क्या है? तो देखो, महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपये साथियों देना, अर्थात वर्ष में बारह हजार रुपये साथियों महिलाओं को देना वित्तीय सहायता के लिए, यह इसका उद्देश्य है। अगर मैं पूछूं कि महतारी वंदना योजना का उद्देश्य क्या है, तो महीने हर प्रत्येक महीने एक हजार रुपये देना और वार्षिक वित्तीय सहायता साथियों बारह हजार रुपये देना, यह उद्देश्य है इस योजना का। अब यह छत्तीसगढ़ में साथियों शुरू हुआ है। तो देखो, छत्तीसगढ़ की स्थापना कब हुई? एक नवंबर 2000 को। और छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? रायपुर। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बने हैं विष्णुदेव सहाय और यहाँ के राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंद्रन। साथियों, कौन है राज्यपाल? विश्वभूषण हरिचंद्रन। यहाँ पे राज्यसभा सीट पांच है, लोकसभा सीट ग्यारह है और विधानसभा सीट बीस है। देखो, अभी हाल ही में जब विधानसभा चुनाव हुआ है उसमें बीजेपी ने सरकार बनाई है यहाँ पर, और बीजेपी ने चौवन सीटें जीती है। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पैंतीस सीटें जीती है और अदर ने साथियों एक सीटें जीती है। साथियों, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी की स्थापना हुई थी, इस, इस उस समय कथन कहा गया था, कि स्वतंत्रता के पश्चात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को खत्म कर देनी चाहिए थी। यह कथन किसने कहा था, यह बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। साथियों देखो, छत्तीसगढ़ में है आपका इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, कंगार वैली राष्ट्रीय उद्यान, गुरु घासीदास बाघ रिजर्व, उदंती सीता नदी बाघ रिजर्व, लेमरू हाथी अभ्यारण्य, पिंगला बाघ रिजर्व किस राज्य में? छत्तीसगढ़ में। धान की डलिया के उपनाम से जानते हैं छत्तीसगढ़ को, और चित्रकूट झरने को भारत का नियाग्रा जलप्रपात के नाम से जानते हैं। साथियों देखो, पड़ोसी राज्य यहाँ के कौन कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, झारखंड है, उड़ीसा है, तेलंगाना है, महाराष्ट्र है और आंध्र प्रदेश है छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य। साथियों दुधवा राष्ट्रीय उद्यान साथियों उत्तर प्रदेश में है, लेकिन याद रखना दुधवा बांध जो है ये छत्तीसगढ़ में महानदी पर है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? उत्तर प्रदेश में, लेकिन दुधवा बांध कहाँ है? छत्तीसगढ़ में महानदी पर। गागरेल बांध महानदी पर छत्तीसगढ़ में है। स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा रायपुर में है। और चित्रकूट झरना कहाँ है? छत्तीसगढ़ में है। और चित्रकूट झरने को ही बोला गया है भारत का नियाग्रा जलप्रपात। छत्तीसगढ़ के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री बने हैं विष्णुदेव साय साथियों, जो बीजेपी पार्टी से हैं। अगला प्रश्न हमारा है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को पछाड़ कर भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बनी है? तो साथियों एलआईसी बनी है भारत की सबसे मूल्यवान company State Bank of India को पछाड़ कर। साथियों साथियों अब देखो, भारतीय State Bank, State Bank of India का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। इसकी स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को और इसके चेयरमैन वर्तमान में कौन है? दिनेश कुमार खरा। साथियों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की पहली महिला चेयरमैन कौन बनी थी? तो ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। इसकी चेयरमैन कौन है? सिद्धार्थ मोहंती हैं लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के चेयरमैन। और State Bank bank of India के चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खरा। साथियों लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन की स्थापना कब हुई थी? 1 सितंबर 1956 को हुई थी, जबकि एलआईसी की स्थापना साथियों कब हुई थी? 1 सितंबर 1956 को, जबकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? तो 1 जुलाई 1955 को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। साथियों देखो साथियों, अगला प्रश्न हमारा है, अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 की शुरुआत किस राज्य में हुई है? तो इसकी शुरुआत हुई है हरियाणा में। साथियों कहाँ हुई है? हरियाणा में शुरुआत हुई है साथियों इसकी अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 की। याद रखना 2024 में हो रही है। और ये है कौन सी महोत्सव, कौन सी ईयर की? 2023 की है। कहाँ हो रही है? हरियाणा में हो रही है। अब साथियों हरियाणा में हो रही है और इसमें कुल कितने देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं? तो 22 देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वो 22 देशों के नाम है Argentina, Armenia, Australia, Cambodia, France, Germany, Indonesia, Japan, Kenya, Lao People's Democratic Republic, Malaysia, Myanmar, Namibia, Philippines, Rwanda, Singapore, दक्षिण अफ्रीका, थाईलैंड, अमेरिका, वियतनाम और जिम्बाब्वे साथियों, ये सब देश इसमें हिस्सा ले रहे हैं। अब यह हरियाणा में हो रहा है तो हरियाणा की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। याद रखो, चंडीगढ़ के वास्तुकार जो है वो ली कार्बूजियर है। कौन है? ली कार्बूजियर, जो फ्रांस के थे। और इस बार 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस के जो मुख्य अतिथि होंगे वो फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन होंगे साथियों। तो फ्रांस के अभी हाल ही में सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं, वो कौन बनी है ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। देखो, हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। हरियाणा में राज्यसभा कितना है? पांच और लोकसभा कितना है? दस। कालेसर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में है। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में है। छिलछिला वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? हरियाणा में साथियों। खापरवास वन्य जीव अभ्यारण्य हरियाणा में है। भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य हरियाणा में है। सौरिहंद नहर सतलज नदी पर है और हरियाणा में है साथियों। देखो, नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट का हेडक्वार्टर कहाँ है? करनाल में। और नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर का हेडक्वार्टर कहाँ है? गुरुगांव में साथियों। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर भी गुरुगांव में ही है साथियों। बुनकरों का शहर किसे बोला गया है? पानीपत को बोला गया है। महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो हिसार में है महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा साथियों। अगला प्रश्न हमारा है, विश्वनाथन आनंद को पछाड़ कर कौन भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बने हैं? तो विश्वनाथन आनंद को पछाड़ कर भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी जो बने हैं उनका नाम है रमेश बाबू प्रज्ञानंद साथियों। क्या नाम है? रमेश बाबू प्रज्ञानंद बने हैं विश्वनाथन आनंद को पछाड़ कर भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी साथियों। अब कुछ ग्रैंड मास्टर हैं जो अभी हाल ही रिसेंटली वाले हैं। चौरासी में ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो वैशाली रमेश बाबू बने हैं जो चेन्नई के हैं। तिरासी में ग्रैंड मास्टर कौन है? तो आदित्य सामंत हैं जो महाराष्ट्र के हैं, वो तिरासी में ग्रैंड मास्टर हैं। तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन है? तो प्रियंका नुटुक्की है जो आंध्र प्रदेश की है और वह बनी है तेईसवीं ग्रैंड मास्टर महिला में साथियों। देखो, भारत के प्रथम ग्रैंड मास्टर का नाम है विश्वनाथन आनंद और ये कब बने थे? 1988 में बने थे और ये तमिलनाडु के हैं। प्रथम महिला ग्रैंड मास्टर का नाम है एम विजय लक्ष्मी साथियों और यह एम विजय लक्ष्मी किस राज्य की है ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। और हमारा आज के करंट अफेयर का आखिरी प्रश्न है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में सर्वाधिक शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो रोहित शर्मा बने हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में सर्वाधिक शतक लगाने वाले बल्लेबाज साथियों। कितने शतक लगाए इन्होंने? पांच शतक लगाया है। याद रखना साथियों, रोहित शर्मा जो आपके हैं, रोहित शर्मा के नाम इस फॉर्मेट में कुल 148 मैचों की 140 पारियों में तीन हजार आठ सौ तिरपन रन बनाया इन्होंने। कितना? तो 148 मैचों की 140 पारियों में इन्होंने 3843 रन बनाया है। देखो साथियों, विराट कोहली के बाद वह भारत के लिए टी ट्वेंटी में दूसरे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी बने हैं। और क्रिकेट, तो देखो क्रिकेट की सर्वोच्च संस्था का नाम क्या है? International cricket council. International cricket council की स्थापना कब हुई थी? तो 15 जून 1909 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है दुबई में। संयुक्त अरब अमीरात का एक शहर है दुबई, वहीं पर साथियों। इसके चेयरपर्सन कौन है? ग्रेग बार्कले। डिप्टी चेयरमैन कौन है? इमरान ख्वाजा। सीईओ कौन है? जियोफ एलर्डिस इसके सीईओ हैं साथियों। देखो BCCI, board of control for cricket in India, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1928 में हुई थी। इसके प्रेसिडेंट कौन है? रोजर बिन्नी है इसके प्रेसिडेंट साथियों। देखो Ranji trophy, Irani trophy, Duleep trophy, C K Naidu trophy, Rani Jhansi trophy, Deodhar trophy, G D Birla trophy और रोहिंटन बारिया ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है साथियों। दुनिया का पहला क्रिकेट क्लब का नाम क्या है? हैमिल्टन। इसकी स्थापना हुई थी 1760 में। जबकि दूसरा क्रिकेट क्लब है उसका नाम है मैरी लिबॉन और इसकी स्थापना हुई थी 1787 में साथियों। क्रिकेट का पहला टेस्ट मैच कब हुआ था? 1877 में हुआ था। कहाँ हुआ था? मेलबर्न में और ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच हुआ था। पहला एक दिवसीय मैच मेलबर्न में हुआ था इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच, और कब हुआ था? तो 1971 में हुआ साथियों। प्रथम वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में, वेस्टइंडीज और ऑस्ट्रेलिया के बीच, और कब हुआ था? 1975 में हुआ साथियों, जिसमें वेस्टइंडीज था विजेता प्रथम वर्ल्ड कप में। साथियों उन्नीस सौ तिरासी में इंग्लैंड में आयोजित किया गया था क्रिकेट का वर्ल्ड कप, जो भारत और वेस्टइंडीज के बीच हुआ था और भारत था विजेता। भारत ने पहली बार क्रिकेट का वर्ल्ड कप उन्नीस सौ तिरासी में जीता था। 2011 में भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश में आयोजित किया गया था वर्ल्ड कप, जिसमें भारत की जीत हुई थी और श्रीलंका था उप विजेता साथियों। साथियों ये था आज का हमारा महत्वपूर्ण करंट अफेयर। पिछले क्लास में मैंने आपसे तीन प्रश्न किया था। पहला प्रश्न हमारा था, दक्षिण भारत का सबसे स्वच्छ शहर कौन बना है? सिद्धिपेट बना है। साथियों सिद्धिपेट किस राज्य में है? तेलंगाना में है। कुद्रेमुख वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? कर्नाटक में है। और तीसरा प्रश्न आपका है, हाल ही में किस देश के नए राष्ट्रपति विलियम लाई बने हैं? तो ताइवान के नए राष्ट्रपति बने हैं विलियम लाई। आज के आपके तीन प्रश्न हैं जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। देश का पहला साइबर सुरक्षा केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? दूसरा प्रश्न आपका है, रामायण बैक्स म्यूजियम का निर्माण किस शहर में किया जा रहा है? और तीसरा प्रश्न हमारा है कि हाल ही में रेलवे बोर्ड की सचिव कौन बनी है? तो इस तीनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। ये था आज का हमारा महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके। धन्यवाद।